KUNDALI BHAGYA सीरियल में आज के एपिसोड की शुरुआत राजबीर से होती है। वो अंशुमन के ऑफिस आता है। अंशुमन राजबीर को मिस्टर अजमेरा से मिलवाते हैं। वह बोलते हैं, ये बता रहे हैं कि करण एक और बोली हार सकता है। फिर वो राजबीर से लूथरा इंडस्ट्री पुल निर्माण की बोली के बारे में पूछते हैं। मिस्टर अजमेरा राजबीर से पूछते हैं कि तुम्हारी करण के साथ क्या दुश्मनी है, लेकिन राजबीर उन्हें दुश्मनी के बारे में नहीं बताता है और पुल निर्माण की बोली के बारे में बताता है। फिर वो चला जाता है और बोलता है कि करण की बर्बादी का रास्ता शुरू हो चुका है। इधर लूथरा हाउस में राखी प्रीता को यहाँ से जाने के लिए बोलती हैं, लेकिन प्रीता बोलती हैं कि मैं तो यहाँ दादी के लिए फिजियोथेरेपिस्ट बनकर आई हूँ। करण बोलता है कि प्रीता कहीं नहीं जाएगी। प्रीता राखी से पूछती है कि आप मेरे से नाराज क्यों हो। करण प्रीता को साइड मिले जाता है और बोलता है कि मेरे परिवार को उम्मीद नहीं थी कि तुम आओगी, इसलिए उन्हें थोड़ा झटका लगा है। फिर पार्वती अंदर आती हैं और पार्वती और शिवजी की शादी होती है। प्रीता शादी देखकर बहुत खुश होती है। वह करण से बोलती है कि मैं समझ सकती हूँ कि मरीज डॉक्टर को पसंद नहीं करता है। वह करण से परिवार को शांत करने के लिए बोलती है और विवाह देखती है। करण उसके बाद से सहमत होता है। राजबीर घर में आता है और मोहित से पूछता है कि क्या हुआ है। वह प्रीता को ढूंढता है। गुरप्रीत उसे बताती है कि प्रीता फिजियोथेरेपिस्ट के रूप लूथरा हाउस गई थी। राजबीर चौंक जाता है और सोचता है कि प्रीता को ज्यादा देर तक वहां रहने नहीं दे सकता है। करण अपने परिवार को बताता है कि प्रीता की यादाश्त चली गई है और वह बोलता है कि मैंने उसे दादी के लिए फिजियोथेरेपिस्ट के रूप में बुलाया है। करण बोलता है कि डॉक्टर ने प्रीता को अतीत के बारे में बताने से मना किया है, इसलिए सबसे विनती करता है कि वे यह प्रीता के साथ अच्छा व्यवहार करें। निधि वहां से बाहर चले जाती हैं और सोचती हैं कि ये मेरे लिए बहुत बुरी खबर है। करण बोलता है कि मैं अब प्रीता के पास जा रहा हूँ, फिर वो वहां से चला जाता है। काव्या बोलती हैं कि प्रीता के बारे में शौर्य को पता नहीं लगना चाहिए। दादी उससे सहमत होती हैं। करण प्रीता को रोते हुए देखता है तो उससे रोने की वजह पूछता है। प्रीता बोलती हैं कि मैं आज बहुत सालों बाद शादी देख रही हूँ। वह बोलती हैं कि पहले मैं शादी देखकर घबरा जाती थी, तो करण यह सुनकर चौंकता है। प्रीता बोलती हैं कि आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मुझे शादी देखकर कुछ नहीं हो रहा है। करण बोलता है कि लगता है तुम्हें पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। प्रीता उसे धन्यवाद बोलती है कि उसने उसे उसकी दादी के लिए पर्सनल फिजियोथेरेपिस्ट के रूप में रख लिया है। वह आगे बोलती हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं अपने घर हूँ। निधि उन दोनों की बातचीत सुन लेती हैं। विवाह पूरा होता है। करण प्रीता के साथ फेरे लेता है और प्रीता के मांग में सिंदूर भरता है। फिर वो देखता है कि ये तो भ्रम था।
प्रीता करण से पूछती हैं कि क्या हुआ, वह बोलता है कुछ नहीं हुआ है। निधि सब देखती हैं और सोचती हैं कि प्रीता और करण आज मिले हैं तो जरूर इसका कोई संकेत हो सकता है कि भगवान प्रीता और करण को एक करना चाहते हैं। करण सोचता है कि आज मैंने प्रीता के साथ सपने में शादी की है, लेकिन जल्दी ही मैं प्रीता से शादी कर लूंगा। करण प्रीता को दादी के पास ले जाता है और प्रीता दादी के पैर की जांच करती है। प्रीता बोलती है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं पहले भी दादी की जांच कर चुकी हूँ। करण और दादी थोड़ा चौंकते हैं।